Good morning all of you. बच्चों, मैं आपकी हिंदी टीचर। पिछली कक्षा में हम लोगों ने पाठ दो जाल में कबूतर को पढ़ा था। उसी श्रृंखला में आगे बढ़ते हुए आज हम पाठ तीन वर्णमाला को पढ़ेंगे। सबसे पहले बच्चों, हम जानेंगे कि वर्ण किसे कहते हैं। वर्ण क्या है? वर्ण किसे कहते हैं? तो वर्ण बच्चों, भाषा की भाषा की सबसे छोटी इकाई या ध्वनि को हम वर्ण कहते हैं। भाषा की सबसे छोटी इकाई या ध्वनि को हम वर्ण कहते हैं। अब हम जानेंगे कि वर्णमाला किसे कहते हैं। वर्णमाला किसे कहते हैं? तो बच्चों, वर्णों का व्यवस्थित क्रम या समूह, वर्णों का व्यवस्थित क्रम या समूह वर्णमाला कहलाता है। वर्णों का व्यवस्थित क्रम या समूह वर्णमाला कहलाता है। अब हम जानेंगे कि वर्ण के कितने रूप होते हैं। आपने जाना कि वर्ण किसे कहते हैं, उसके पश्चात वर्णमाला किसे कहते हैं। अब हम जानेंगे कि वर्ण कितने प्रकार के होते हैं, इनके कितने रूप होते हैं। तो बच्चों, सबसे पहला हमारा स्वर, ये क्या है? वर्ण है। स्वर हमारा क्या है? वर्ण है। अब स्वर के पश्चात व्यंजन। ध्यान से देखिएगा बच्चों, व्यंजन हमारा क्या है? वर्ण है। व्यंजन के पश्चात संयुक्त व्यंजन। संयुक्त व्यंजन क्या है? ये भी वर्ण है। इसके पश्चात नीचे बिंदी वाले वर्ण। ये कितने प्रकार के हो गए बच्चों? चार प्रकार के। ये चार प्रकार के हमारे वर्ण हो गए। कितने प्रकार के? ये पूरे चार प्रकार के हमारे वर्णों का समूह हो गया। अब इन जब सारे समूहों को हम व्यवस्थित रूप देते हैं, व्यवस्थित क्रम में लिखते हैं, जैसे अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ, अंग, अह, ये क्या है? वर्णों का व्यवस्थित क्रम। इसी क्रम में आगे बढ़ते हुए व्यंजन को हम लिखते हैं, जैसे क, ख, ग, घ, अंग। अब इसे अगर हम विपरीत तरह से लिखेंगे, अंग को पहले लिख दें, घ को लिख दें, तो हमारा ये वो सही क्रम होगा? नहीं होगा। तो हमारे वर्णों का सही क्रम क्या है बेटा? हमारे वर्णों का सही क्रम ये है। हमारे वर्णों का सही क्रम ये है। तो इसे हम क्या कहते हैं? वर्णमाला। आया बच्चों समझ में? आज की कक्षा में इतना ही। कल हम इनके विषय में आगे चर्चा करेंगे और और भी कुछ जानेंगे। धन्यवाद।